नमस्कार, मैं दीपिका being MUMMY चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, वैक्सीनेशन सीरीज़ के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वैक्सीन यानी टीकाकरण का क्या महत्व होता है और साथ ही अगर हम टीकाकरण बच्चों का नहीं करवाते हैं तो उससे क्या दुष्प्रभाव बच्चे को हो सकता है। तो चलिए अब हम डिटेल में बात करते हैं और अगर आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा। और अगर अभी तक आप being MUMMY फैमिली का पार्ट नहीं बनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि टीकाकरण हमें बच्चों को करवाना ज़रूरी क्यों होता है। तो नंबर वन है कि टीकाकरण कराने से बच्चे जो संक्रमित होना चाहते हैं, जो उन्हें वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, जो बीमारी लग जाती है, उससे हम अपने बच्चे को बचाते हैं। तो इसलिए बच्चों का टीकाकरण करवाना बेहद ज़रूरी होता है। और टीकाकरण करवाने के लिए एक सही उम्र होती है, हर टीका का एक सही उम्र जो है वो भारत सरकार ने सजेस्ट करके दिया हुआ है कि आप इस उम्र में ही ये टीका करवाएँ। तो सही उम्र में सही टीका लगवाना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट है, जब बच्चा गर्भ में हो यानी जब माँ गर्भवती होती है तो उस टाइम पर टेटनस के टू का वैक्सीन होता है जो माँ को लगवाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। कई बार ऐसा होता है कि बच्चों को दस्त हो रहा है, तो अगर इस टाइम पर जबकि बच्चों को दस्त हो रहा है और उस टाइम पर बच्चों को पोलियो की खुराक देनी है तो भी आप बच्चे को पोलियो की खुराक दे सकते हो, इससे बच्चे को कोई भी तरह का संक्रमण नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बेहद ज़रूरी होता है कि बच्चों के जो माता-पिता होते हैं यानी कि जो उनके पेरेंट्स होते हैं, उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आप अपने बच्चे का वैक्सीनेशन करवाने के लिए जाते हो, जब भी उनका टीकाकरण के लिए जाते हो, तो बच्चों का जो टीकाकरण का कार्ड आता है वो आप संभाल कर रखिए और जब भी आप बच्चे को वो टीका लगवाते हैं तो वहाँ पर ज़रूर से उसकी एंट्री करवा लीजिए। ये आपके बच्चे का टीकाकरण करवाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। नेक्स्ट पॉइंट जिसे कि ध्यान रखना बेहद ज़्यादा ज़रूरी होता है कि दोस्तों, जब भी हम बच्चे का टीकाकरण यानी कि वैक्सीनेशन करवाने के लिए जाते हैं तो टीकाकरण होने के बाद आपको डॉक्टर की निगरानी में और 10 मिनट रुक जाना चाहिए, जिससे कि आपको पता चले कि जो इंजेक्शन बच्चे को लगा है उसे कोई रिएक्शन तो नहीं हो रहा है, इसलिए आपको 10 मिनट तक और रुक जाना चाहिए। टीकाकरण यानी कि वैक्सीनेशन से रिलेटेड ये ज़रूरी जानकारी है जिसको आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। और अब बात करेंगे हम कि अगर बच्चों का टीकाकरण नहीं होता है तो उसके क्या-क्या दुष्प्रभाव होते हैं। टीकाकरण अभियान जो है बच्चों को कई तरह की भयंकर बीमारियों से बचाता है, यानी कि उनकी रक्षा करता है। जिन बच्चों का टीकाकरण यानी कि वैक्सीनेशन नहीं होता है वो बच्चे आगे चल कर के जो हैं कमज़ोर हो जाते हैं, कुपोषण के शिकार हो जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो बच्चे होते हैं जिनका टीकाकरण नहीं हुआ होता है वो बहुत सी आम या ख़तरनाक बीमारियों के चपेट में आ जाते हैं, जिससे कि बच्चे जो हैं कमज़ोर हो जाते हैं। और बच्चे इसलिए इन बीमारियों के चपेट में आ जाते हैं क्योंकि उनकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो डेवलप नहीं हुई होती है।
छोटे बच्चे हर घर हर देश का भविष्य होते हैं, इसलिए हर माता-पिता की जिम्मेदारी होती है कि बच्चे को स्वस्थ रखें और बच्चे को स्वस्थ रखने का सबसे सही तरीका होता है कि उन्हें बीमार ना पड़ने दें। और इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बच्चों का टीकाकरण सही समय पर हो। इसलिए बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है कि हमारे बच्चे का कोई भी वैक्सीन यानी कि कोई भी टीकाकरण जो है वो मिस ना हो, उनको उनके सही उम्र पर जो टीका लगना है वो ज़रूर से लगवाएँ। वैक्सीनेशन सीरीज़ में हमने और भी बहुत से वीडियो हैं जो पहले किए हुए हैं और अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखा है तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर हम लोगों ने लिंक दिए हुआ है, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा, इससे आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। आई होप आपके लिए वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप being MUMMY फैमिली का पार्ट नहीं बनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर दीजिएगा।